कैसे हैं आप? मैं धर्मेंद्र एक बार फिर अपने यूट्यूब चैनल पे आ, एक नए वीडियो के साथ प्रस्तुत हूँ। इस वीडियो में बात करूँगा कि 3ds Max का नया सीरीज शुरू हो रहा है। कैड के बहुत सारे आपको ऑलरेडी ट्यूटोरियल मिल चुके हैं और बीच-बीच में मिलते रहेंगे। मैक्स की शुरुआत कर दी गई है। एक वीडियो अपलोड हो चुका है जिसमें कैसे मैक्स को क्रैक किया जाएगा 2019 को। और इसके बाद हम लोग आज इंटरफेस स्क्रीन के बारे में बात करेंगे, कुछ टूल्स के बारे में बात करेंगे, Command Panel के बारे में बात करेंगे, ठीक है, स्क्रीन के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं और इसको, ठीक है। अब ऑलरेडी हमारे यहाँ टास्क बार में खुला हुआ है 3ds Max, नहीं तो यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो ओपन होना शुरू हो जाएगा। आ, थोड़ा सा ग्राफिक्स ज़्यादा लेता है, ये समय ज़्यादा लेता है खुलने में। तो ऐसे ही हम स्क्रीन खोलेंगे, हम ये हमारे पास welcome to 3ds Max option आएगा। टूल्स के बारे में भी इंडिकेशन कर रहा है इधर, control the camera and viewport, viewport के लिए यहाँ पे ऑप्शन आते हैं, ठीक है। इसके select work space, command panel हो गया, टाइम एंड नेविगेशन हो गया, सीन एक्सप्लोरर हो गया, ये हम सबने देख लिया। यहाँ से हम इसको क्लोज कर लेते हैं, ठीक है। ये यहाँ से हम चाहें तो इसको ऑफ कर देंगे, show this welcome screen, welcome screen को अगली बार खोलेंगे तो ये दिखाएगा नहीं, ठीक है। अब आते हैं हम एक्चुअल स्क्रीन में, ठीक है। यहाँ पे आपको दिख रहा है कि इसमें Viewport में आपको दिख रहे हैं चार तरह के व्यू दिख रहे हैं। हाँ, कैड में आप सिंगल व्यू देखते हैं, उसी में आप चेंजेस करते हैं, जरूरत पड़ता है तो आप south west, south east, south north east, north west isometric में जाते हैं, जरूरत पड़ता है top view, left view, side view या टॉप या बॉटम व्यू में जाते हैं। तो बेस्ट पार्ट है कि कैड में भी हम लोग थ्री डी का काम करते हैं, लेकिन 3D Max थोड़ा सा एक्सटेंसिव है, थोड़ा सा एक्सक्लूसिव है और थोड़ा काफ़ी रियलिस्टिक इसमें चीज़ें होती है rendering करने वाला। तो इसमें आपके सामने एक व्यू है, ये टॉप व्यू है। इसमें आप चाहें तो टू डी ड्राइंग इंपोर्ट करें या टू डी कुछ भी यहाँ पे ड्रॉ करेंगे, उस टू डी का Front व्यू यहाँ दिखाएगा और लेफ्ट व्यू यहाँ दिखाएगा। इसके अलावा हम इस पर क्लिक करके व्यू भी चेंज कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये यहाँ व्यू के लिए ऑप्शन भी है, आप चाहे जिस व्यू में जाना चाहें यहाँ से जा सकते हैं, ठीक है। यहाँ से भी आप चेंज कर सकते हैं इसको, ठीक है, यहाँ से भी चेंज कर सकते हैं आप इसको। तो ऐसा कुछ नहीं है कि ये व्यू जो है वो एक स्टेबल है, आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इस व्यू को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आता है क्वालिटी हो गया, विजुअल स्टाइल जिसे आप कहते हैं, मटेरियल वगैरह का यूज हो गया। यहाँ पे विजुअल स्टाइल जो कैड में होता है उसका काम यहाँ पे ये हो गया। Default setting, facet, building box है, bounding box, flat colour, hidden line, क्या दिखना है इसमें, ये सारी चीज़ें दिखाई जाएगी, ठीक है। तो आपको टॉप व्यू हो गया, Front व्यू हो गया, Left हो गया और ये आपका Perspective हो गया। Perspective हो ही सबसे ज़्यादा जो हमारे लिए बेनिफिशियल है वो यूज होता है। अब हमारे पास ऑप्शन होते हैं ऊपर जो है मेनू बार तो है ही, ठीक है। सब में यहाँ पे एक्सिस पे यूसीएस दिखा रहा है, यहाँ एक्स वाई दिखा रहा है, ठीक है, यहाँ भी दिखा रहा है, यहाँ भी दिखा रहा है, यहाँ एक्स वाई जेड भी दिखा रहा है, ठीक है। अब इसमें हमारे बहुत सारे टूल्स हैं जो बहुत काम के हैं। इसमें क्यू डब्ल्यू ई आर हम लोग यूज करते हैं ऑप्शन, ठीक है। तो सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट है वो है आपका ये डब्ल्यू, यानी इससे आप क्या करेंगे, select करेंगे, ठीक है। इसके बाद आता है ई आता है, उसके बाद आर आता है। ई का मतलब रोटेशन हो जाएगा और आर से यहाँ पे यूनिफॉर्म scale में भी वेरियस ऑप्शन है आपके पास। कि क्या क्या ऑप्शन है आपके यहाँ पे scale में आप वेरियस ऑप्शन है, अलग अलग तरह से आप इससे scale कर सकते हैं, ठीक है। तो चलते हैं हम पहले इसके बारे में बात करते हैं। अगर इस टॉप व्यू को देखना चाहें तो हम लोग स्क्रीन को बड़ा करना चाहें तो अल्ट डब्ल्यू प्रेस करेंगे तो ये चीज़ें जो भी बनेंगी हमारे यहाँ टॉप व्यू में बनेगी। आप कोई भी चीज़ ऑब्जेक्ट बनाना चाहते हैं तो टॉप व्यू में बनेगा। यहाँ पे हमारा क्यूब बॉक्स है जिसे आप अपने मन मुताबिक आप चाहें तो rotate कर लेते हैं, ठीक है। दिख रहा है, जिसे जैसे चाहे व्यू आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। बॉटम व्यू आ गया, ठीक है। आप जिस तरह से चाहें इसे आप यूज कर सकते हैं। ये रहा हमारा टॉप व्यू, फिर हमारे सामने आ गया, तो आप इसको कंट्रोल भी कर सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं, ठीक है। अब एक्स वाई अपने पारंपरिक पोजीशन में, ट्रेडिशनल वे में है, अल्ट डब्ल्यू करते हैं, ठीक है। ये हो गया पोजीशन है। अभी होता है Left व्यू हो गया और ये हो गया Front व्यू। ये हमारा क्यूब को मैंने दिखाई दिया था कि क्यूब को कैसे यूज करना है, ठीक है, व्यू क्यूब को। और अब यहाँ पे हमारे टॉगल स्नैप्स हैं। स्नैप में हमें राइट क्लिक करेंगे तो हमारे पास ग्रिड पॉइंट आ जाएगा, पिवोट आ जाएगा, Perspective आ जाएगा, ठीक है, वर्टेक्स आ जाएगा। जिस हिसाब से काम करना है आपको, परपेंडिकुलर हो गया, ग्रिड लाइंस हो गया, बाउंडिंग बॉक्स हो गया, टेंजेंट हो गया, एंड पॉइंट है। वैसे कैड में भी था जो स्नैप्स के ऑप्शन होते थे कि आपको मिड पॉइंट एंड पॉइंट नहीं शो कर रहा है तो कैसे आप करेंगे। तो यहाँ से भी हम अपने ड्राइंग के लिए हम अगर एज select करते हैं तो एज से क्या होगा कि हम एज से कोई भी चीज़ ड्रॉ कर सकते हैं, एज को लेके चलेगा, ठीक है। मिड पॉइंट से करना चाहते हैं, एंड पॉइंट से लेके चलना चाहते हैं किसी ऑब्जेक्ट को, तो एंड पॉइंट से और मिड पॉइंट से लेके जा सकते हैं। अब आते हैं हम लोग जो एक्चुअल चीज़ है वो है हमारा Perspective व्यू। इस Perspective व्यू में ही मैक्सिमम काम होता है। इसको हम लोग क्या करते हैं, अल्ट डब्ल्यू करते हैं और अल्ट डब्ल्यू से हमने इसको बड़ा कर लिया। ये Front है, Front में हमें नहीं जाना है, हमें जाना है इस व्यू में, Perspective में जाना है। Perspective हमारा थ्री डी व्यू होता है, ठीक है। हमारे यहाँ पे इधर Command Panel हो गया, कंट्रोल पैनल की तरह होता है ये। तो Command Panel में आप देखेंगे कि ये ऑप्शन हो गया, ये आपका Create का ऑप्शन हो गया। Create में इतनी सारी चीजें आ जाएंगी। इसके बाद मॉडिफायर का हो गया, Hierarchy का हो गया, इसके बाद आपका Motion हो गया, Display हो गया, ये आपका Utilities बॉक्स हो गया, Utilities टूल्स हो गए। अब सबसे पहले ज्योमेट्री में देख रहे हैं आपको Standard प्रिमिटिव है। ज्योमेट्री में जितने भी ज्योमेट्रिकल शेप है सब मौजूद है इसमें, ठीक है। तो आप क्या करते हैं, पहला ऑप्शन होता है बॉक्स। हम्म, बॉक्स लेते हैं। बॉक्स आपने कहीं से लिया, ऐसे ध्यान रहे यहाँ पे छोड़ा जाता है एक बार, ठीक है, कॉर्नर पे। इसके बाद ऊपर की तरफ चलेंगे, ठीक है। अब इसका डायमेंशन हमको पता नहीं है, क्या है इसका डायमेंशन हमको पता नहीं है। तो डायमेंशन हम क्या करेंगे, हम डायमेंशन यहाँ ले लेते हैं या कीबोर्ड एंट्री से भी ले लेते हैं, ठीक है। दिख रहा है, हम यहाँ वैल्यू को जब तक सिलेक्टेड है तब तक हम लोग वैल्यू यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। इसी तरह से यहाँ में भी फाइव ले लिया हमने, फाइव इंच हो गया था, हम फाइव फीट ले रहे हैं, ठीक है। यहाँ भी हमने फाइव ले लिया, ठीक है। तो जब तक सिलेक्टेड था हमने इसके इसको Modify कर लिया, जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। और एक ध्यान रखना है कि हम इसको अगर घुमाना चाहें तो अल्ट के साथ इसको जिस तरफ चाहें हम घुमा सकते हैं, ठीक है। अल्ट से इसको कंट्रोल कर सकते हैं, अल्ट और स्क्रॉल बार को हम लोग जैसे यूज करेंगे, ठीक है, हमारा क्यूब उस हिसाब से चलेगा। क्लियर है, ठीक है ना। अब जो सबसे जरूरी जिसकी बात कर रहे थे हम लोग, क्यों करते हैं, ये हम बाहर चले आ रहे हैं, ठीक है।
सिलेक्शन जो रीजन होता है हम क्यू से इसको करते हैं। अब आते हैं क्या कि डब्लू, डब्लू वाला ऑप्शन जो है वो select and move वाला ऑप्शन है, इसको गिज्मो भी कहते हैं, ठीक है। तो जैसे ये पकड़ेंगे हम यहाँ से, दिख रहा है, जेड को पकड़ेंगे और ऊपर की तरफ ले जाएंगे तो ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ जाएगा। यहाँ एक्स को पकड़ेंगे तो एक्स की तरफ जाएगा, यहाँ पकड़ना है, ठीक है, एक्स की तरफ मूव होगा। वाई को पकड़ेंगे तो वाई की तरफ मूव होगा, ठीक है। तो ये नॉर्मल जिस तरफ हम करेंगे उस तरफ मूव होगा। अभी एक्स वाई जेड अपने नॉर्मल पोजीशन पे है। अब आप कह रहे थे कि तो टॉप व्यू में कैसे दिख रहा है, हम देखते हैं अल्ट डब्ल्यू करते हैं, यहाँ टॉप व्यू में ऐसे इस ऑब्जेक्ट को दिखा रहा है, यहाँ पे आपको Front में दिखा रहा है और यहाँ पे आपको ये दिखा रहा है लेफ्ट व्यू में। अब आप इसको फिर आ जाते हैं अल्ट डब्ल्यू से, ठीक है। अब आपने अगला कमांड है, हमने डब्ल्यू किया था तो गिज्मो आया था और मूव के लिए ऑप्शन आया था, तो यहाँ से पकड़ेंगे कि यहाँ से कंप्लीटली कहीं भी मूव कर सकते हैं, ठीक है। सेंटर से यहाँ से पकड़ेंगे तो कहीं भी मूव इसको कर सकते हैं, ध्यान रखना है। और एक्स का मतलब तो आपने समझ ही लिया है, एक्स की तरफ जाएंगे, वाई का मतलब वाई की तरफ जाएंगे यहाँ से, ठीक है, और जेड का मतलब हाइट की तरफ जाएंगे, ठीक है। यहाँ से आप चाहें तो इसके वैल्यू को कंट्रोल कर सकते हैं, सबको जीरो कर लेंगे, क्या कर लेंगे, जीरो कर लेंगे, तो जीरो करते ही ये सेंटर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से इसकी पोजीशनिंग हो गई है, वो आपका मिड पोजीशनिंग हो गई है, सेंटर में पोजीशनिंग इसकी हो गई है। अब आते हैं कि हमने मूव और गिज्मोज के यूज के बाद हमने है अगला ऑप्शन है select and rotate, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं ई से आएगा, ये किससे आएगा, कमांड इसके लिए यूज करते हैं ई। अब ई यूज करते ही हमारे पास यहाँ पे, अ, इसके रोटेशन के लिए ऑप्शन आ गए, और रोटेशन को जिस लाइन से पकड़ेंगे, जिस तरफ मूव करना चाहते हैं, 360 डिग्री पे इसे rotate कर सकते हैं, दिख रहा है। अब हमने इसमें से रेड लाइन लिया, इसको इस तरफ से rotate कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आप चाहें तो इसको इस तरफ से rotate कर सकते हैं, क्लियर है, ठीक है। और ऐसे भी कर सकते हैं। तो आपने क्या देखा, ये सारी रोटेशन के ऑप्शन हो गए, ठीक है। अब आते हैं हम लोग रोटेशन के बाद scale का ऑप्शन क्या है। Scale के लिए हम लोग आर प्रेस करते हैं, क्या प्रेस करेंगे, आर प्रेस करेंगे, आर प्रेस करेंगे और इसमें से ऑप्शन है फर्स्ट ले रहे हैं, ठीक है। अब इसमें अगर y को खींच रहे हैं तो y की तरफ हो रहा है ये, ठीक है। X को खींच रहे हैं तो x की तरफ एक्सपेंड हो रहा है, और z को खींच रहे हैं तो ये z की तरफ एक्सपेंड हो रहा है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, इस ऑब्जेक्ट को आप रिसाइज कर सकते हैं। तो आपके लिए जो सबसे जो इम्पोर्टेंट कमांड जो, जो थे वो है क्यू डब्ल्यू आर। क्यू से आप select कर रहे थे चीजों को, रेक्टेंगुलर सिलेक्शन, ठीक है, एक बार में ऐसे, ठीक है। क्रॉस विंडो सिलेक्शन ऐसे कर रहे थे, क्यू से आप ऑप्शन आ जाइए, बाहर आ जाइए, ऐसे कर रहे थे, ठीक है। इसके बाद आपने यूज किया डब्ल्यू, डब्ल्यू से आप गिज्मो यूज कर रहे थे मूव करने के लिए, अप डाउन लेफ्ट राइट जिधर भी जाना चाहें, एक्स वाई जेड, ठीक है। रोटेशन के लिए आपने ई यूज किया और scale के लिए आपने आर यूज किया, ठीक है। तो ये कमांड जो है डब्ल्यू ई आर कम से कम याद रखिएगा, बहुत सारे चीजें का समाधान हो जाएगा, बहुत सारे प्रॉब्लम के प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपके पास मौजूद रहेगा। इसके बाद जो ऑप्शन आता है वो आता है हमारे पास यहाँ पे, यह है select एंड मैनिपुलेट का ऑप्शन है, ठीक है। इसके बाद आपको ऑप्शन आता है कीबोर्ड शॉर्टकट ओवरराइड टॉगल है। इसके बाद स्नैप टॉगल है। स्नैप टॉगल राइट क्लिक करते ही यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन आता है कि आप इसमें से वर्टेक्स यूज करना चाहते हैं, परपेंडिकुलर, यानी आपको उस कोई ऑब्जेक्ट बनाना है तो पूरा प्रीवियस ऑब्जेक्ट के किस हिस्से से या कहाँ से बना सकते हैं, उसके लिए ये ऑप्शन हमें यूज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे एज से बनाना है तो एज पे क्लिक करेंगे, ठीक है। एंड पॉइंट से बनाना है तो एंड पॉइंट पे क्लिक करेंगे, मिड पॉइंट से बनाना है तो मिड पॉइंट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे रोटेशन के लिए आप एंगल रख सकते हैं, आप इस स्नैप एंगल को ऑन करेंगे तो रोटेशन एंगल पे हम लोग कर सकते हैं। इसके बाद, परसेंट स्नैप टॉगल हो गया, इसके बाद हो गया आपका स्पिनर स्नैप टॉगल, और चलते हैं बाकी जो चीजें हैं, मिरर हो गया, अलाइन हो गया और मिरर हो गया। मिरर से इस ऑब्जेक्ट का सिमिलर ऑब्जेक्ट अपोजिट बना सकते हैं, ठीक है। अलाइन से किसी भी ऑब्जेक्ट को बना करके और कहाँ अलाइन करना है, किसके साथ अटैच करना है, अलाइन कर सकते हैं, ठीक है। ये होता है सबसे जो जरूरी पैनल है हमारा ये। इस पैनल में हमें पहला तो ऑप्शन देख लिया इस बॉक्स का। बॉक्स को Modify करने के बारे में भी हम चर्चा करेंगे अगले में। अभी हम इससे रिलेटेड जितने कमांड हैं पहले उसके बारे में हम देख लें। यहाँ पे हमारा कोन है, कोन के लिए जूम कर लेते हैं, कोन के लिए ऑप्शन क्या है हमारा, हम यहाँ पे पहले ऑफ कर लेते हैं इसको। हमने ये ड्रॉ किया, फिर हम ऊपर जाएंगे। अब यहाँ पे होता क्या है कि रेडियस वन नीचे हमने ऑलरेडी ले लिया डिफॉल्ट, रेडियस टू हम चाहे तो यहाँ पे छोड़ देते हैं, ठीक है। छोड़ करके सिलेक्शन है और सिलेक्शन के बाद हम अंदर की तरफ जाएंगे या बाहर की तरफ जाएंगे, ठीक है। यहाँ से भी कंट्रोल करना चाहते हैं हम रेडियस को, ठीक है, तो कंट्रोल कर सकते हैं। हमने रेडियस यहाँ पे ले लिया, रेडियस वन ले लिया हमने, दो फीट ले लिया और रेडियस टू हमने ले लिया, चार फीट ले लिया, ठीक है। तो ऐसे गया। अब अगर इसको हमने ले दिया, ले लिया होता एक फीट तो ये उल्टा जाता, ऐसे जाता। हाइट हम यहाँ से इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं। हमने यहाँ पे आठ ले लिया या सात फीट ले लिया, तो हाइट यहाँ से आप देख रहे हैं कि इंक्रीज हो गया, ठीक है। अब आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं, ऐसे दिख रहा है, ठीक है। अब आते हैं, ठीक है, अब चलते हैं कि अगला जो ऑप्शन क्या है। हम इसको select करके हम लोग डिलीट कर लेते हैं, ठीक है। कोन के बाद आते हैं स्फीयर में। स्फीयर में हमारे पास ऑप्शन है कि आप इसको सेंटर कर लीजिए, जूम कर लीजिए, ठीक है। क्लिक किया, ठीक है, ये रहा हमारा स्फीयर। अब स्फीयर में आप जाएंगे, यहाँ देखेंगे रेडियस क्या है, रेडियस हमने बढ़ा लिया, पांच फीट कर लिया, इंटर। सेगमेंट्स इसमें कितने हैं जो, ठीक है, तो सेगमेंट्स को हम लोग बत्तीस दिखा रहा है, हम इसको साठ कर लेंगे, हम इसको पंद्रह करके देखते हैं, ठीक है। तो ये कुछ रफ सा दिख रहा है, ठीक है। जितना हम लोग सेगमेंट बढ़ाएंगे, हम थोड़ा सात करके छह करके देखते हैं और रफ दिखा रहा है, राउंड शेप में नहीं आ रहा है, तो हम इसे ज्यादा रखेंगे। क्या करेंगे, ज्यादा रखेंगे और ये राउंड शेप में दिखेगा, ठीक है। स्मूथ का ऑप्शन है यहाँ पे, स्मूथ दिखना है या एज दिखना है तो आप यहाँ से इसको कंट्रोल कर सकते हो। हेमी स्फीयर यहाँ से दिख रहा है, हाफ में देखना है या फुल में देखना है, आधे का आधा कटा हुआ दिख रहा है। यहां से आप कंट्रोल कर रहे हैं। चॉप है, स्क्वायर्स है, ठीक है। स्क्वायर्स में आपको बिल्कुल ऐसे दिखा रहा है, ठीक है। चॉप करके देख लीजिए, देख लीजिए, ठीक है। अब इसको आप पूरा कर लेते हैं, ठीक है। हेमिस्फीयर पूरा हो गया। अब स्लाइस ऑन करते हैं, स्लाइस फ्रॉम किस एंगल से शुरू करते हैं, ये देखिए, ठीक है। कहां तक जाना है ये देखिए, इधर से कम कर दिया, ठीक है, इधर से बढ़ा भी सकते हैं। तो आप इसको कर सकते हैं, ठीक है, या आप इसको पूरा कर सकते हैं, स्लाइस ऑन हटा दीजिए। तो आपने देखा कि एक स्फीयर में आपके कितने सारे ऑप्शन हैं, कितने सारे modification आप इसमें कर सकते हैं। अब स्फीयर और जियो स्फीयर में फर्क होता है केवल इनमें जो इनके, इनकी रचना है उसमें फर्क होता है, और कोई बात नहीं होती है। एज्ड फेस करने पे दिख रहा है ना, अब एज फेस में इसी चीज को अप्लाई करके आप देखिए कि अगर हम जियो स्फीयर बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं, जियो स्फीयर बना रहे हैं, तो क्या हो रहा है, ठीक है। दोनों का तुलना करेंगे, थोड़ा सा scale करके छोटा कर लें इसे, ठीक है, इसको छोटा कर लेते हैं। अब जियो स्फीयर बना रहे हैं, जियो स्फीयर में भी सिमिलर चीजें बनेंगी, लेकिन क्या है, इनके जो सरफेस पे जो टेक्सचर है, जो लाइंस है, जो पॉली लाइंस है, जो वो, वो कुछ अलग ढंग से है। जो लाइंस, जो सेगमेंट डिवाइड हो रहा है वो कुछ अलग ढंग से है, वेव, वेव किया हुआ। तो इन दोनों में यही फर्क है। इसमें भी सेम चीज अप्लाई होगा, आप चाहें तो रेडियस कम ज्यादा कर सकते हैं, ठीक है, पूरा एक रख लीजिए। सेगमेंट आप घटा बढ़ा सकते हैं, दिख रहा है, जितना सेगमेंट बढ़ाएंगे उतना स्मूथ होगा ये, ठीक है। स्मूथ रखना चाहते हैं, नहीं रखना चाहते हैं। अब हेमिस्फीयर वाली बात तो इसमें भी है, हेमिस्फीयर रख सकते हैं। मैपिंग कोऑर्डिनेट जनरेट कर सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। मटेरियल देने के बाद मैपिंग का यूज होता है। यहाँ से आप चाहें तो इसको कलर चेंज कर सकते हैं, ठीक है, ओके। अब यहाँ एज्ड फेस की जगह आप अगर डिफॉल्ट शेडिंग यूज कर सकते हैं, एज फेस हटा देते हैं तो आपके दोनों ऑब्जेक्ट क्या होगा, स्मूथ दिखाई देंगे। तो अभी आपने क्या देखा, जियो स्फीयर के बारे में देखा। अब आप इसको क्या करते हैं, स्केप कीजिए, कंट्रोल जेड, आप सेलेक्ट करते हैं, डिलीट कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद आता है सिलेंडर आता है। सिलेंडर भी सिमिलर है, आप सिलेंडर से ही आपने बेस रेडियस लिया और टॉप रेडियस लिया और हाइट छोड़ दिया, ठीक है। अब यहाँ से आप इसको कंट्रोल कर रहे हैं, रेडियस को आपने एक ले लिया, इंटर, हाइट आपने यहाँ पे आठ ले लिया, ठीक है, दिख रहा है। और हाइट सेगमेंट आप इसको डिवाइड कर सकते हैं, जितना आठ नौ दस है। कैसे दिखेगा, जब जाएंगे एज में, किसमें जाएंगे, एज फेस में जाएंगे तो हाइट सेगमेंट इसने शो कर दिया है, ठीक है। कैप सेगमेंट भी देख लीजिए, दिख रहा है ऊपर से भी। तो जब हमें जरूरत पड़ेगी, साइड सेगमेंट अठारह है, ज्यादा कर सकते हैं, ठीक है। ये सारे सेगमेंट जो हैं बाद में किसी भी तरह का modification या मैनिपुलेशन में बहुत काम करता है, ठीक है। अब स्लाइस करना है, इसमें भी स्लाइस ऑन हो जाएगा, कट जाएगा, आधा कटा हुआ दिखाई देगा, हाँ वन थर्ड दिखाई देगा, वन फोर्थ दिखाई देगा, ठीक है, दिख रहा है। आप इसको मूव करते चलिए, स्लाइस टू कहाँ से कहाँ जाना है, ठीक है, तो शेप Create कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद रियल वर्ल्ड मैप साइज है, ये मैपिंग हो जाएगा जब मटेरियल हम लोग डालेंगे तो। तो आपने देखा कि हमने सिलेंडर को कैसे यूज किया है। सिलेंडर को हटाते हैं, अब लेते हैं हम लोग ट्यूब लेते हैं। ट्यूब का सिमिलर मेथड है कि एक बेस रेडियस होगा, ठीक है, और दो रेडियस होते हैं, अंदर की तरफ भी रेडियस चलता है इसका, ठीक है, और ऊपर भी इसको लेके जाते हैं, ठीक है, वेल जैसा एक शेप बनाता है। अब ये क्रिएशन मेथड हम एज से बना सकते थे, यानी किनारे से बना सकते थे, यहाँ से एक साइड से बनता, ठीक है, दूसरी तरफ जाता, लेकिन हमने सेंटर से लिया था। अब इसमें रेडियस वगैरह सब कुछ यूज कर सकते हैं। ये हमारा ऑब्जेक्ट है सपोज, ठीक है, डिलीट करो, फिर से बताओ, बनाओ, ट्यूब था, ये रहा, ठीक है। अब इसमें आप देखेंगे कि हम modification सबको मालूम है कि क्या होता है, कैसे किया जाता है। कैप सेगमेंट हम इसमें बढ़ा सकते हैं यहाँ से, ठीक है, साइड्स का भी बढ़ा सकते हैं, जितना बढ़ाएंगे। स्लाइस ऑन इसमें भी काम करता है, दिख रहा है, इतना ही चाहिए हमें आर्क में, कुछ शेप बनाने, कुछ डिजाइन बनाने, हमें इतना ही चाहिए तो हम उतना ही रखेंगे, इधर से चाहिए, ठीक है। इस तरह से आप इसमें भी ये मेथड यूज कर सकते हैं, कलर यहाँ से चेंज कर सकते हैं। ओके, तो आपने देखा, और एज फेस को हटा देंगे तो ये स्मूथ दिखाई देगा हमारा, ठीक है। तो अब देखा, अब तक आपने Standard प्रिमिटिव में आपने देखा क्या कि ट्यूब का यूज कैसे करते हैं, ठीक है। अब आता है टोरस। टोरस आता है, टोरस बिल्कुल साइकिल का जो चक्का होता है उसकी शेप का होता है, ठीक है। इसमें इनर रेडियस आउटर रेडियस दोनों डिसाइड करना होता है, ठीक है। सपोज आपने इनर रेडियस ये दे दिया है, ये रहा, ठीक है। अब रोटेशन आप चाहें जहां जैसे चाहें वैसे कर सकते हैं, दिख रहा है। ट्विस्ट चाहते हैं तो ट्विस्ट भी डाल सकते हैं, ठीक है। select होना चाहिए ऑब्जेक्ट। साइड्स बढ़ा सकते हैं, साइड्स घटा सकते हैं, क्योंकि फिनिश हो गया है ऑब्जेक्ट का, इसलिए चेंजेस जो है modification में आता, ठीक है। दिख रहा है, रेडियस टू कम करना है अगर तो कम कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। रोटेशन रखना है नहीं रखना है, ट्विस्ट नहीं रखना है या रखना है, ठीक है। एज में जाकर देखते हैं, ट्विस्ट दिखा रहा है, हम्म? सेगमेंट कितने रखने हैं, ऑल स्मूथ करना है, साइड्स जितने बढ़ेंगे उतना स्मूथ होगा। स्लाइस ऑन कर सकते हैं, तो ये देखिए पाइप का जैसा शेप Create करेगा ये भी। हम्म? तो इस तरह से आप अपने वीडियो को, आप अपने प्रोजेक्ट को इन सब जितने भी शेप्स हैं इनके सहारे आप कुछ भी Create कर सकते हैं, ठीक है। आते हैं इसमें कीबोर्ड एंट्री भी होता है। कीबोर्ड एंट्री का मतलब होता है कि पहले वैल्यू दे दो, ठीक है, उसके बाद Create पे क्लिक करो, वो बन जाता है, ठीक है, सबके साथ है। अब आते हैं हम लोग अगले ऑप्शन पे आते हैं, पिरामिड पे आते हैं। पहले इसको डिलीट कर लें, एज फेस हटा देते हैं इसमें, सुंदर लगे कम से कम देखने में। इसके बाद आते हैं हम लोग पिरामिड पे। पिरामिड पे क्या होता है कि आप लेंथ विड्थ लेते हैं और ऊपर की तरफ हाइट लगे लेते हैं, ठीक है। विड्थ सेगमेंट जो भी लेना है ले सकते हैं, हाइट विड्थ जो भी करना है कर सकते हैं, जो भी चेंजेस चाहिए आप, ठीक है। दिख रहा है, हाइट सेगमेंट भी डिवाइड कर सकते हैं और आप इसके एज को जाके चेक कीजिए क्या चेंजेस आए हैं फेस में। इस तरह का बहुत सारा सेगमेंट बन गया, इतनी की जरूरत हमें नहीं थी, ठीक है। अब ये दिख रहा है, प्रॉपर दिख रहा है। तो इसमें कुछ खास चीज नहीं था। क्रिएशन मेथड बेस से भी ले सकते थे और एपेक्स से भी ले सकते थे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पिरामिड। अब आते हैं, अगला है हमारा टीपॉट है। टीपॉट बना बनाया एक शेप होता है जिसको मैनिपुलेट कर सकते हैं, Modify कर सकते हैं हम लोग बाद में। ये रहा हमारा टीपॉट, ठीक है। एज फेस हटा देते हैं तो हमें ऐसे दिखाई देता है, ठीक है। इसका कलर हम लोग चेंज कर सकते हैं, करके देख लें, ठीक है। अब इसकी खासियत ये है कि हमने ये ले लिया है और हम इसमें क्या चेंजेस चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हैंडल ना रहे, हैंडल गायब हो गया, स्पॉट ना रहे, स्पॉट गायब हो गया, लीड गायब कर दिया, ये अलग शेप बन गया। तो आप चाहें तो आप इससे बहुत सारी चीज़ें Create कर सकते हैं, सेगमेंट घटा बढ़ा सकते हैं और सेगमेंट घटा बढ़ा करके आप चाहें तो कुछ और Create कर सकते हैं इससे। दिख रहा है, बहुत ज़्यादा सेगमेंट हमने दे दिया है, इतनी ज़्यादा सेगमेंट की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब जाके दिख रहा है प्रॉपर, ठीक है। तो ये बना बनाया है टीपॉट। अब कमांड खत्म नहीं हुआ है, डिलीट करते हैं। अब आते हैं प्लेन पे। प्लेन क्या है, सरफेस बनाने के लिए यूज किया जाता है। चादर हो गया आपको, बेडशीट हो गया, इनमें हम लोग क्लॉथिंग इफेक्ट देने के लिए इसका यूज करते हैं, ठीक है। लेंथ विड्थ ले सकते हैं, सेगमेंट बढ़ा सकते हैं, दिख रहा है, ये सेगमेंट बढ़ाते ही ये बिल्कुल अलग चीज दिखने लगता है, ठीक है। scale कर सकते हैं रेंडर मेनू मल्टीप्लायर में जाके, ठीक है। डेंसिटी बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। इस तरह से हम प्लेन का भी यूज करते हैं। और अगला कमांड जो बचता है वो है हमारा है टेक्स्ट प्लस। टेक्स्ट, हाँ, टेक्स्ट प्लस पे क्लिक किया, अब ये टेक्स्ट प्लस में क्या है, हमारे पास ऑप्शन है कि जाके बॉक्स के अंदर हम लोग अपना टाइप कर लें कुछ भी, ठीक है। ये चीजें आपने कर लिया है। अब इसके बोल्ड हो गया, इटैलिक्स हो गया, ये सब जो चीज़ें हैं आप एडिट कर सकते हैं, हाईलाइट कर सकते हैं, बहुत सारे ऑप्शन इसमें हैं। सिलेक्शन के बाद आप फॉन्ट स्टाइल चेंज कर लेते हैं, ठीक है। तो ये मॉडिफायर में हम जाके हम आराम से कर लेंगे, ठीक है। तो ये रह गया हमारा टेक्स्ट लास्ट वाला, और इसके अलावा हमारे एक्सट्रूड भी हम लोग कर सकते हैं, इसको सेलेक्ट रहेगा तो दिख रहा है, एक फिट कर लेते हैं, हाँ एक्सट्रूड सेगमेंट ऐसे तीन चार जो भी हो गया, और कुछ इसमें चाहिए और हम जैसे ही बाकी चीज़ों का यूज करना शुरू करेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बाकी चर्चाएं होगी, ठीक है। देखने में कैसे लगता है, ठीक है। तो आज के लिए हमने Standard primitive Command Panel में से किया है, और इस Command Panel में जो जो प्रिमिटिव था फर्स्ट टाइप में, जो Standard प्रिमिटिव में, उसमें मैक्सिमम हमने कर लिया है। इसको Modify करने के तरीके भी मॉडिफायर में जाके हम बताएंगे अगले वीडियो में। आ, तब तक बने रहिए और अगले वीडियो में जा कर के बाकी अपडेट के लिए आप सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, और लाइक कर, कीजिएगा, कमेंट्स कर दीजिएगा प्लीज़। और बेल आइकन जो होता है ना, एक घंटी जैसा, उस घंटी को प्रेस कर देने से पता चलता रहता है कि नया वीडियो क्या आया है और क्या आ रहा है, ठीक है। काफ़ी प्रयास कर रहे हैं आप लोगों के लिए कि जो भी डिज़ाइनिंग से रिलेटेड लोग हैं उनको क्वालिटी कंटेंट मिले। और आ, कैसा लगा वीडियो फीडबैक देते रहिएगा, और सुधार की गुंजाइश तो हर जगह है। हम भी, हम लोग भी प्रॉपर कोशिश करते हैं कि आपको बेहतर से बेहतर कंटेंट दें, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है।